अस्सलाम वालेकुम welcome to my smart kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है cheese omelet. ये किड्स का फेवरेट है और आपको जो है बहुत ही टेस्टी लगेगा। लाजमी ट्राई कीजिएगा। पहले इसके इंग्रेडिएंट्स नोट कर लें। इसमें सब्ज़ प्याज, टमाटर, ये चॉप पड़ेगा। आप हरी मिर्च भी चाहें तो चॉप डाल सकते हैं। इसके अलावा दूध हस्ब ज़रूरत, नमक और काली मिर्च जो है वो आप अपने जायके के मुताबिक डालें। मैं एक एक चम्मच सारी चीज़ें डालूँगी। नमक डालेंगे हस्ब जायका, मैं एक टीस्पून डालूँगी। लाल मिर्च क्रश की हुई भी डाल सकते हैं आप, पाउडर भी डाल सकते हैं जो अवेलेबल हो आपके पास। इसके अलावा चीज़ डालें। चीज़ आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद पर डालें तो ज़्यादा टेस्ट आता है। और अब हम इसकी तैयारी शुरू करते हैं। फ्राई पान में पहले आपने ऑयल डाल लेना तकरीबन दो चम्मच। फिर इसके बाद इसमें आपने ग्रीन ऑनियन डालना है, हरा प्याज। मैंने यहाँ पे हरा प्याज लिया है, आप चाहें तो रेगुलर प्याज जो घर में यूज़ होता है वो भी डाल सकते हैं। उसको आपने फिर अच्छी तरह चॉप करके डालना है। अगर मोटा मोटा डालेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। इसके बाद जब ये सोते हो जाए इसमें हमने टमाटर डाल लेने हैं। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। इसके अलावा भी अगर कोई सब्ज़ी आप जो पसंद करते हैं ऑमलेट में वो डाल सकते हैं। जब ये दोनों चीज़ें ज़रा नरम हो जाएं, फिर हमने अंडे की प्रिपरेशन करनी है। मैंने यहाँ पे दो अंडे लिए। आप चाहें तो अंडों की मिकदार बढ़ा भी सकते हैं मतलब अपने फैमिली के अकॉर्डिंग। अगर आप अंडों की मिकदार बढ़ाएंगे तो साथ ही प्याज और टमाटर जो है उसकी मिकदार भी बढ़ जाएगी सब इंग्रेडिएंट्स की। इसको अच्छी तरह अब आपने फेंट लेना है अंडों को। जब आप अंडों को अच्छी तरह फेंट चुके होंगे तो आपने इसके बाद इसमें मसाला जात डालना स्टार्ट करनी है। सबसे पहले हम नमक डालेंगे। नमक आप तकरीबन हाफ़ टी स्पून डाल लें और मैंने यहाँ पे हाफ़ टी स्पून डाला है, आप हस्ब ज़ायका भी डाल सकते हैं। रेड क्रश चिली मैंने तकरीबन हाफ़ टी स्पून डाली है। आप पाउडर रेड चिली भी डाल सकते हैं, क्योंकि मेरे पास मैं ये यूज़ करती हूँ तो मैंने क्रश रेड चिली डाली। इसके बाद वाइट पेपर डाला है हस्ब ज़ायका, आप तकरीबन हाफ़ टी स्पून डाल सकते हैं। ब्लैक पेपर हस्ब ज़ायका और दूध half tea spoon, black pepper one tea spoon आप डाल सकते हैं। इस दूध डालने से ये होता है कि ऑमलेट का जायका मज़ीद अच्छा होता है और ये सॉफ्ट बनता है। अब ये इसको अच्छी तरह फेंटने के बाद आपने जो टमाटर और प्याज फ्राई किए थे फ्राई पान में, आपने उसमें एग डाल लेना है। एग शामिल करने के बाद आपने मीडियम आंच रखनी है। उसके बाद थोड़ी देर के लिए इसको जो है वो ढाँप देना है, कवर कर देना है तकरीबन पाँच से तीन मिनट के लिए। जब आप देखें कि एक साइड से ये पक चुका है, आपको महसूस हो तो आपने आराम से इसकी जो है वो साइड चेंज कर देनी है।
ताकि जो है ये टूटे ना, बस इस चीज़ का ख्याल रखें। इसकी जब आप साइड चेंज कर लेंगे तो फिर इसके ऊपर आपने हल्की सी चीज़ और डाल देनी है। ये आ, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना भी मज़ीद डालें क्योंकि जो है कुछ लोगों को चीज़ पसंद नहीं होती, कुछ लोगों को होती है, पर ये क्योंकि cheese omelet मैं बना रही हूँ इसमें मैं डाल रही हूँ, पर अगर आपको चीज़ पसंद नहीं है तो आप ना डालें, वैसे भी ये ऑमलेट बहुत टेस्टी बनेगा। अब इसको हमने रोल सा बना लेना ऑमलेट का, इसको ट्विस्ट कर दे देना क्योंकि ये फिर चीज़ में दरमियान में रहेगी तो जब हम ऑमलेट खाएंगे तो ये जो है इसका जायका बहुत टेस्टी आएगा। जब ये दोनों तरफ से अच्छी तरह पक जाए तो हमने सर्विंग के लिए निकाल लेनी है। टोस्ट आपने अच्छे से गर्म करनी है और इसकी सर्विंग करनी है। देखें चीज़ कितनी ज़बरदस्त जो है वो लेयरिंग हुई है। अब आप भी खाएं, अपनी फैमिली को भी खिलाएं, किड्स को ये बेहद पसंद आएगा क्योंकि बच्चे जो हैं वो इन चीज़ों से भागते हैं, लिहाजा चीज़ इनको ऑमलेट में डाल के दे दी जाए तो इनके हेल्थ वाइज भी अच्छा है। मज़ीद वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह फिर अगली किसी अच्छी वीडियो में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।